हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। तो चलो इस वीडियो में हम लोग विलयन चैप्टर का, सॉल्यूशन चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं, जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो इसमें टोटल हम लोग 30 से 32 क्वेश्चन करने वाले हैं और ये विलयन चैप्टर का पार्ट वन है। इसका एक पार्ट और आएगा जिसमें करीब 30 क्वेश्चन और हम लोग करेंगे। तो ये दो वीडियो देखने के बाद आपका ये चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। और ना सिर्फ हम लोग इसमें क्वेश्चन करने वाले हैं, बल्कि एक क्वेश्चन से रिलेटेड जितना भी एक्स्ट्रा फैक्ट होगा वो भी मैं आपको डिस्कस करूंगा इसमें। यानी आप मान के चलो कि दो वीडियो देखने के बाद आपका पूरा सॉल्यूशन चैप्टर एक बार फिर से रिवीजन हो जाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक। तो देखो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, एक मोलल विलयन वह है, एक मोलल विलयन, ध्यान देना यहाँ पे, एक मोलल विलयन वह है जिसमें विलय का, विलय का एक मोल घुला रहता है। तो देखो मोलेलिटी हम कहते किसको हैं, मोललता। ये बात यहाँ पे मोललता की हो रही है। तो मोललता बराबर आपने पढ़ा होगा कि होता है विलय का मोल बटा नीचे होता है विलायक का, विलायक का द्रव्यमान। तो मोलेलिटी इक्वल टू होता है number of mole of solute by weight of solvent. और यदि वेट ऑफ सॉल्वेंट आप ग्राम में लिखते हो तो यहाँ पे आप 1000 से क्या करते हो, मल्टीप्लाई। अगर नीचे केजी में लिखते हो तो ऊपर 1000 नहीं लिखाता है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि मोलेलिटी एक मोलल विलयन यानी एक मोललता की बात हो रही है, तो मोललता होता है एक हजार, एक हजार ग्राम विलायक में, विलायक में एक मोल, याद रखना 1000 ग्राम विलायक में विलय का एक मोल होता है, उसी को हम लोग बोलते हैं मोललता। अगर आपसे मोलारता पूछता तो क्या करते बताओ, मोलारता पूछता तो एक लीटर में, एक लीटर में एक मोल होता। अगर मोलारता पूछता तो एक लीटर में एक मोल तो मोलारता, और एक केजी में यानी 1000 ग्राम में एक मोल तो मोलालता। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो मोलर सल्फ्यूरिक अम्ल की नॉर्मलता होगी। देखो यहाँ पे नॉर्मलता और मोलरता, तो इसके बीच हम लोग रिलेशन क्या देखे हैं कि नॉर्मलता जो होता है वो एन गुने एम होता है, एन गुने एम। अब एन क्या है, तो देखो एन जो है, एन दो चीज है यहाँ पे, या बहुत चीज होता है, एसिडिटी, बेसिसिटी। अगर आप यहाँ पे जो जैसे सल्फू सल्फ्यूरिक अम्ल है, तो सल्फ्यूरिक अम्ल क्या है, अम्ल है, तो अम्ल की क्षारीयता होती है, तो यहाँ पे एन जो है क्षारीयता है। अगर यहाँ पे कोई क्षार रहता तो एन उसकी अम्लीयता को बताता, ठीक है। तो सल्फ्यूरिक अम्ल की क्षारीयता कितनी होगी बताओ, H two S O four है, H two S O four, तो H two S O four कितना एच प्लस रिलीज कर सकता है, तो ये दो एच प्लस रिलीज करेगा, तो इसकी जो क्षारीयता हो गई बेसिसिटी वो दो हो गई, ठीक। और मोलारता यहाँ पे दिया हुआ है कितना, दो, तो टोटल नॉर्मलता हो गया आपका फोर एन। कितना हो गया नॉर्मलता, फोर एन हो गया। तो याद रखना रिलेशन नॉर्मलता बराबर होता है एन गुने मोलरता, जहाँ पे एन क्या है, एन है वैलेंसी फैक्टर यानी संयोजकता गुणांक, जो कि अम्लीयता हो सकता है, क्षारीयता हो सकता है, या फिर उसका संयोजकता गुणांक ही हो सकता है। तो आपका ऑप्शन हो गया बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोलालता की इकाई क्या है? तो देखो मैं सबका बताता हूं। देखो यहाँ पे पूछा है मोलालता, पेन का कलर चेंज कर लूं। मोलालता, मोलालता पूछा है तो यहाँ पे आप याद रखना मोल प्रति केजी, मोल प्रति केजी। वही अगर आपसे मोलारता का पूछता, मोलरता, तो मोलारता का यूनिट हो जाएगा मोल प्रति लीटर, ठीक। वही अगर आपसे नॉर्मलता का पूछ दे, नॉर्मलता का, तो याद रखना ग्राम तुल्यांक प्रति लीटर, ग्राम इक्विवेलेंट पर लीटर। तो ये तीन चीज का आपको जरूर याद रखना है, मोललता का मोल प्रति केजी, मोलारता का मोल प्रति लीटर और नॉर्मलता का ग्राम इक्विवेलेंट पर लीटर। और ऐसे अगर मोल फ्रैक्शन का पूछे आपसे, मोल अंश का, तो मोल अंश का कोई यूनिट नहीं होता है। तो मोलालता का क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे देखो बी ऑप्शन हो जाएगा मोल प्रति केजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी सांद्रता ताप पर निर्भर नहीं करता है? तो देखो बच्चों, ये जितना भी क्वेश्चन है उसमें हम लोग डिस्क्राइब भी करेंगे, कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी देखेंगे, जिसके वजह से वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है। तो कोई नहीं, वीडियो लंबा होगा तो सीखने को भी ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। तो निम्न में से कौन सी सांद्रता ताप पर निर्भर नहीं करता? तो देखो आपको पता है कि मोललता जो है वो ताप पर निर्भर नहीं करता। बाकी सब में जैसे आप मोलेरिटी फाइंड करोगे तो नंबर ऑफ मोल होगा बाई क्या होगा, वॉल्यूम। अगर आप फॉर्मेलिटी तो number of gram formula unit, number of gram formula unit होगा और इसमें भी नीचे क्या होगा, वॉल्यूम। और उसके बाद आप नॉर्मेलिटी फाइंड करोगे तो number of gram equivalent by क्या होता है, वॉल्यूम। तो सब में नीचे क्या आ रहा है, नॉर्मेलिटी में भी वॉल्यूम है, मोलेरिटी में भी वॉल्यूम है, फॉर्मेलिटी में भी वॉल्यूम है। और वॉल्यूम जो है टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टी, आपने चार्ल्स का नियम पढ़ा होगा। तो ताप बढ़ाएंगे तो आयतन बढ़ेगा, और आयतन चूंकि नीचे है तो ये सब मोलेरिटी, फॉर्मेलिटी और नॉर्मेलिटी क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो ताप बढ़ाने से मोलारता घटता है, फॉर्मलता घटता है, नॉर्मलता घटता है, क्योंकि ताप बढ़ाने से आयतन बढ़ता है। लेकिन मोललता में हम लोग क्या करते हैं कि मोललता में नीचे विलायक के द्रव्यमान का प्रयोग करते हैं, डब्ल्यू बी। तो इसके वजह और जो वेट है यानी जो मास है उस पर टेम्परेचर का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, इसलिए आपका मोललता जो है वो ताप पे निर्भर नहीं करता है, ठीक है। इसको मैं मिटा दूं क्योंकि पीडीएफ में फिर आ जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडा वाटर क्या है? तो देखो सोडा वाटर जो है ना वो जल में CO2 का विलयन होता है, जल में CO2 का विलयन। नेक्स्ट, धुआं क्या है? तो धुआं आप, आप जानते हो कि गैस में ठोस है, गैस में धूल कण राख या इत्यादि मिले रहते हैं तो वही धुआं होता है, तो गैस में ठोस है धुआं। ये सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में छप सकता है। ताप बढ़ाने पर गैसों की विलेयता, देखो गैसों की विलेयता जो है ना, जिसके लिए हम लोग हेनरी का नियम पढ़े थे, हेनरी लॉ, हेनरीज लॉ ये बताता है कि जो सोलुबिलिटी ऑफ गैस है, सोलुबिलिटी ऑफ गैस वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है प्रेशर का, ठीक है। तो ये चीज याद रखना है कि प्रेशर का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आपका क्या, सोलुबिलिटी। हेनरी लॉ बताता है कि किसी गैस का विलेयता उसके दाब के समानुपाती होता है, लेकिन जब आप ताप बढ़ाओगे तो ताप बढ़ाने पर गैसों की विलेयता घट जाती है, याद रखना। लेकिन दाब बढ़ाओगे तो क्या होगा, बढ़ जाएगा। अच्छा एक बात बताओ, हेनरी के नियम का एप्लीकेशन क्या है बताओ, एप्लीकेशन क्या क्या उपयोगिता है, ये आ सकता है एग्जाम में लिखने के लिए। तो देखो सबसे पहला कि कोल्ड ड्रिंक में, कोल्ड ड्रिंक में या सोडा वाटर में, चूंकि CO2 gas की सोलुबिलिटी वाटर में बहुत कम होती है, CO2 gas जल्दी जल में नहीं घुलता, तो उसको घुलाने के लिए बोतल को हाई प्रेशर पे, बोतल में जो लिक्विड होता है उसमें CO2 gas भर के और बोतल को हाई प्रेशर पे बंद कर दिया जाता है, जिससे CO2 gas घुल जाता है, क्योंकि जो गैस की विलेयता है वो दाब के समानुपाती है। दूसरा उपयोगिता क्या है, दूसरा में देखो जो समुद्री गोताखोर होते हैं, तो समुद्री गोताखोर जब समुद्र में गोता लगाते हैं तो अब वो सांस लेने में उनको कठिनाई होगी, तो वो क्या करते हैं कि अपने पीठ पे एक टैंक बांध लेते हैं जिसमें ऑक्सीजन के साथ हीलियम गैस मिक्स रहता है हाई प्रेशर पे, तो जिसके वजह से उन्हें सांस लेने में कठिनाई नहीं होती है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारे कोशिकाओं में, जैसे हमारे फेफड़ों में क्या होता है कि हम सांस लेते हैं तो फेफड़ा में एयर का कंसंट्रेशन हाई रहता है, ठीक है, लेकिन हमारे कोशिकाओं में एयर का कंसंट्रेशन सांद्रता कम होता है। तो जो हीमोग्लोबिन होता है वो क्या करता है कि ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेता है, और उसके बाद वो ऑक्सी हीमोग्लोबिन क्या करता है, हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को सारे सेल में ले जाता है और जहाँ पे इसकी सांद्रता कम होती है वहाँ पे छोड़ देता है। तो ये तीन आप याद रखना, एक तो कोल्ड ड्रिंक में, दूसरा जो डीप सी डाइवर्स हैं यानी जो समुद्री गोताखोर हैं वो हेनरी के लॉ का यूज करते हैं, फिर वो हमारे कोशिकाओं में जो सेलुलर एक्टिविटी होता है, कोशिकीय कार्य, उसमें भी हेनरी का नियम ही लागू होता है।
नेक्स्ट, शुद्ध जल की मोलारता क्या होती है? तो देखो यहाँ पे तो कुछ दिया नहीं है कितना जल है क्या है, तो हम मान लेंगे कि अपने पास एक हज़ार ग्राम जल है और मोलारता बराबर हम क्या जानते हैं, विलय का मोलों की संख्या। मोलारता बराबर आप सब जानते हो कि विलय के मोलों की संख्या बटा विलयन का आयतन किसमें होना चाहिए, लीटर में। तो हम एज्यूम कर लेते हैं कि अपने पास मान लो एक हज़ार ग्राम जल है, एक हज़ार ग्राम, और जल का अणुभार कितना होता है, अठारह। तो भार बटा अणुभार विलय का मोल हो गया और विलयन का आयतन एक लीटर ले लेते हैं। जब आप भाग दोगे अठारह से एक हज़ार में तो ये आ जाएगा पचपन पॉइंट पाँच पाँच, तो ये आपका सी वाला आंसर हो गया। नेक्स्ट, जीरो पॉइंट चार ग्राम एन ए ओ एच एक लीटर विलयन में घुला हुआ है, तो मोलारता देखो चूंकि यहाँ पे कुछ पूछा नहीं है तो यूनिट देखेंगे हम तो ये बड़ा एम है यानी मोलारता है। तो जीरो पॉइंट चार ग्राम एन ए ओ एच है, मोलारता बराबर हम क्या जानते हैं, विलय के मोलों की संख्या बटा विलयन का आयतन किसमें, लीटर में, ठीक है। तो विलय के मोलों की संख्या बराबर होता है भार बटा अनुभार, डब्ल्यू ए, ए को हम विलय मानते हैं, तो डब्ल्यू ए बटा ए में क्या हो गया, विलय का अनुभार इंटू विलयन का आयतन होगा। तो देखो यहाँ पे विलय का भार कितना है बच्चों, जीरो पॉइंट चार बटा बटा विलय का अनुभार कितना होता है, ए एन ए ओ एच का अनुभार चालीस होगा, एन ए ओ एच देखो आप सोडियम का तेईस प्लस ऑक्सीजन का सोलह प्लस हाइड्रोजन का एक, जोड़ोगे कितना आ जाएगा चालीस, चालीस और विलयन का आयतन कितना है, एक लीटर है। तो बताओ कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा चार बटा चार गुने, ऊपर से जीरो पॉइंट फोर था तो दस आ गया, और चालीस को लिखेंगे चार गुने दस, तो ये चार चार कैंसिल हो गया, आपका आ गया zero point zero one, zero point zero one कहाँ पे है, है कहीं पे, हाँ सी वाला आंसर हो गया सी। नेक्स्ट, यदि यहाँ पे यदि है, यदि 0.25 मोलर, देखो मोलारता दिया हुआ है NaCl का 0.25 विलयन का जिसका आयतन है अढ़ाई सौ एम एल, तो मोलारता कितना दिया है, मोलारता कितना दिया है 0.25 और आयतन कितना दिया है बताओ, आयतन दिया है अढ़ाई सौ एम एल। फिर आगे बढ़ते हैं तो बोल रहा है कि विलयन को तनु कर दिया गया जिससे आयतन अब इसका कितना हो गया, आयतन कितना हो गया बढ़ के 500 सौ एम एल। तो बताओ विलयन का नया सांद्रण यानी नया मोलरता क्या होगा। तो एक काम करो, यहाँ पे दो मोलारता है तो इसको एम वन मानो और इसको एम टू मानो, इसको we one मानो और इसको we to मानो। तो मैंने आपको मोलेरिटी ऑफ मिक्सिंग का फार्मूला बताया है, होता है एम वन we one बराबर एम टू we to. तो एम वन कितना है बच्चों, zero point two five, V one कितना है दो सौ पचास इक्वल टू एम टू कितना है बताओ, एम टू हमें कैलकुलेट करना है, ठीक, इंटू we to कितना फाइव हंड्रेड। तो ये तो देखो अढ़ाई सौ दूना पाँच सौ खलास हो गया, तो एम टू बराबर आपका आ जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव बटा टू, तो ये आ गया zero point one two five. तो ये आपका आंसर हो जाएगा zero point one two five. तो बी ऑप्शन होगा यहाँ पे। तो कुछ नहीं, एक का मोलेरिटी दिया था, वॉल्यूम दिया था, फिर इसमें और वाटर मिला के इसको डाइल्यूट कर दिया गया तनु, तो आयतन नया आयतन 500, तो नया सांद्रता एम वन we one बराबर एम टू we to. यही फार्मूला आप नॉर्मलता के लिए भी लागू कर सकते हो अगर नॉर्मलता दिया हुआ है। नेक्स्ट, 500 ग्राम टूथपेस्ट है जिसमें 0.2 ग्राम फ्लोराइड है, फ्लोराइड, तो फ्लोराइड का सांद्रण पीपीएम में, पार्ट्स पर मिलियन। तो पीपीएम आप जानते हो कि विलय का भार बटा विलायक का भार गुने एक हज़ार होता है, ये सॉरी दस के पावर छः होता है। तो विलय का भार कितना है बताओ, जीरो पॉइंट जो कम रहता है विलय बटा विलायक का भार पाँच सौ और गुने दस के पावर छः पार्ट्स पर मिलियन, यानी एक मिलियन से इसे करना है। तो आप देखो तो इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम दो बटा पाँच गुने दस के पावर, देखना ध्यान से, ये जीरो पॉइंट टू था, इसको हमने टू बना दिया तो ई कितना हो जाएगा दस के पावर पाँच और गुने नीचे पाँच सौ को पाँच लिखे हैं तो ये चला जाएगा दस के पावर दो ऊपर, तो माइनस दो हो गया, तो ये हो गया दो बटा पाँच गुने पाँच में से दो गया तो तीन, दस के पावर तीन, तो ये हो गया बीस बटा पाँच गुने सौ, तो पाँच चौके बीस कटा, तो ये हो गया आपका चार सौ। तो कंसंट्रेशन कितना आया चार सौ। नेक्स्ट, एक मोलल विलयन में विलय का मोल प्रभाज है। अब देखो मोललता दिया है, मोललता, मोललता कितना है एक मोलल, मतलब हुआ एक हजार ग्राम में। मोललता का मतलब मैंने अभी क्या बताया था आपको कि मोललता का मतलब होता है कि विलायक के एक हज़ार में विलय का एक मोल, एक मोल, विलय का एक मोल। तो अब देखो हमें चाहिए विलय का मोल अंश, मोल प्रभाज। तो विलय का मोल प्रभाज बराबर मैंने आपको बताया था कि विलय का मोल, ठीक है, विलय का मोल बटा जिसका भी मोल फ्रैक्शन पूछे उसका नंबर ऑफ मोल ऊपर होगा और टोटल नंबर ऑफ मोल विलय और विलायक का नीचे होगा। तो आप देखो यहाँ ध्यान से, विलय का मोल तो यहाँ पे दिया हुआ है बच्चों एक मोल, तो आप लिखोगे एक मोल। फिर नीचे विलय का मोल चाहिए तो एक मोल, क्योंकि एक हज़ार ग्राम में विलय का एक मोल है तभी तो एक मोलल विलयन हुआ, मोललता एक हुआ। अब चाहिए विलायक का, तो विलायक का मोल बराबर विलायक का भार कितना है एक हज़ार ग्राम, तो विलायक का एक हज़ार ग्राम। और अगर हम मान लेते हैं कुछ विलाय विलायक दिया नहीं कि कौन सा है तो जल मान लेंगे, तो जल का अनुभार हो जाएगा अठारह, तो भार बटा अनुभार कर लिया हमने, एक बटा एक प्लस ए अठारह से भाग दोगे तो कितना आएगा पचपन पॉइंट पाँच आएगा। तो टोटल हो गया वन बाई छप्पन पॉइंट पाँच, छप्पन पॉइंट पाँच। जब आप भाग दोगे तो ये आएगा zero point zero one seven nine या एट, ठीक है। तो इसको हम zero point zero zero one eight लिख सकते हैं, तो आंसर हो गया zero point zero one eight. Next, विलयन जो एक ताप पर आश्रित हो, होता है बिना ताप परिवर्तन एवं संगठन परिवर्तन के होते हैं कहलाते हैं। देखो एक बात बताता हूँ, जैसे मान लो कि एक बर्तन है और इसमें हमने दो चीज मिलाया, ए और बी, ठीक। ए मान लो कि इसमें सिक्सटी परसेंट है, ठीक, और बी जो है वो फोर्टी परसेंट है। कब कब? जब ये लिक्विड है तब, जब ये लिक्विड है तब। अब हम क्या किए कि इसको दोनों को गर्म करके वेपर में चेंज कर दिए, किसमें? वेपर में। तो इस स्थिति में भी ए साठ परसेंट है, बी चालीस परसेंट है, और जितना बॉइलिंग पॉइंट इसका था उतना ही बॉइलिंग पॉइंट इसका है, यानी एक ही ताप पे उबलते हैं, एक ही ताप पे उबलते हैं, और द्रव अवस्था में और वाष्प अवस्था में दोनों जगह पे उनका कंपोजिशन एक जैसा रहता है, संगठन एक जैसा रहता था, तो उसको हम लोग बोलते हैं स्थिर क्वाथी विलयन। स्थिर क्वाथी, देखो स्थिर माने कांस्टेंट और क्वाथी माने जिसका बॉइलिंग पॉइंट कांस्टेंट हो, तो ऐसा विलयन जो समान ताप पे उबलते हैं और द्रव अवस्था में और वाष्प अवस्था में दोनों जगह उसका कंपोजिशन एक जैसा हो तो उसे हम स्थिर क्वाथी विलयन कहते हैं। नेक्स्ट, इनमें से कौन धनात्मक विचलन प्रदर्शित करेगा? देखो जल तथा नाइट्रिक अम्ल ये ऋणात्मक विचलन है, ठीक है। एसीटोन तथा क्लोरोफॉर्म आपका ऋणात्मक विचलन है। उसके बाद जल और हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी आपका ऋणात्मक विचलन है। तो बच गया कौन? बेंजीन और मिथेनॉल। अब इसको ना आपको याद करना पड़ेगा। जैसे मैं कुछ एग्जाम्पल और देता हूँ, कुछ एग्जाम्पल किसका? पॉजिटिव डेविएशन का। तो पॉजिटिव डेविएशन का अगर मैं एग्जाम्पल दूं तो आप ढेर सारा एग्जाम्पल यहाँ पे याद कर सकते हो, जैसे ethanol, ethanol plus ethanol plus water. और एग्जाम्पल दूं तो ईथर, ईथर प्लस एसीटोन। और एग्जाम्पल दूं तो carbon tetrachloride C C L four plus methanol, methanol, methanol. और देखूं तो फिर हो जाएगा carbon tetrachloride C C L four plus acetone या chloroform, carbon tetrachloride plus chloroform C H C L three. उसके बाद आप मिथेनॉल और जल भी ले सकते हो, मिथेनॉल, मिथेनॉल प्लस प्लस जल। उसके बाद और एग्जाम्पल दूं मैं तो एसीटोन, एसीटोन, एसीटोन प्लस जल, और एक यहाँ पे हो ही गया बेंजीन तथा मिथेनॉल। तो ये सब आप एग्जाम्पल याद रख सकते हो पॉजिटिव डेविएशन में। अभी और सारे होते हैं, इतना काफ़ी है आपके लिए। नेक्स्ट, इनमें से कौन आदर्श विलयन नहीं है? तो देखो यहाँ पे बेंजीन और टोलुइन मैंने बताया था कि ये आदर्श विलयन होता है, बाकी कोई भी आदर्श विलयन, ये अच्छा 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 क्लोरोबेंजीन और ब्रोमोबेंजीन भी आपका आदर्श विलयन है, हेप्टेन और हेक्सेन भी आदर्श विलयन है। तो ये जो है ये आपका आदर्श विलयन नहीं है, मतलब कि आंसर आपका वही होगा, ठीक है, तो आंसर कौन होगा? आंसर आपका होगा ए वाला, क्योंकि ए आपका आदर्श विलयन नहीं है। ठीक, अगर मैं कुछ और आदर्श विलयन का एग्जाम्पल बताऊं आपको तो यहाँ तो तीन देख ही रहे हो, क्लोरोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन, ये आइडियल है, ये भी आइडियल है और ये भी आइडियल है, और ये है नन, नॉन आइडियल। ठीक है, और कुछ बताऊं तो methanol C H three O H plus C two H five O H. उसके बाद और बताऊं तो मतलब एक जैसे जितना होंगे ना, जैसे carbon tetrachloride plus silicon tetrachloride, ठीक है, तो ये सब के सब जो एक जैसे हैं, जैसे आप सब मिला के देखो ये सब आदर्श हैं, ये दोनों क्या हैं? आदर्श हैं। आप देखो आदर्श में क्लोरोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन बिल्कुल एक जैसा है, बेंजीन और टोलुइन, बेंजीन में अगर सी एच थ्री जोड़ देते हैं तो उसी को टोलुइन बोलते हैं, ये भी एक, एक ग्रुप का है। हेप्टेन और हेक्सेन, एल्केन है, दोनों एक जैसा है। यहाँ पे एल्कोहल है दोनों मिथेनॉल और इथेनॉल, यहाँ पे कार्बन टेट्राक्लोराइड और कार्बन ए सिलिकॉन टेट्राक्लोराइड दोनों एक ही ग्रुप का एलिमेंट है जो क्लोराइड बना रहे हैं ग्रुप 14 का। तो ये सब आइडियल सॉल्यूशन है। नेक्स्ट, बेंजीन तथा टोलुइन के लिए सही है, तो देखो बेंजीन और टोलुइन जो है, बेंजीन टोलुइन वो है आइडियल सॉल्यूशन। कैसा है? आइडियल सॉल्यूशन है, आइडियल, आइडियल सॉल्यूशन। और आइडियल सॉल्यूशन की अगर मैं बात करूं तो इनका डेल्टा एच मिक्स यानी इनके मिश्रण का एंथैल्पी जीरो होता है, डेल्टा भी मिक्स भी जीरो होता है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? डेल्टा एच मिक्स जीरो हो जाएगा आइडियल सॉल्यूशन के लिए, क्योंकि बेंजीन तथा टोलुइन आइडियल सॉल्यूशन है। नेक्स्ट, द्रव का वाष्प दाब, तो देखो ताप बढ़ाने पे बढ़ेगा, सिंपल सा सवाल है एकदम। ताप बढ़ाओगे तो वाष्प बन ज़्यादा बनेगा, और वाष्प ज़्यादा बनेगा तो वाष्प दाब भी ज़्यादा लगेगा, तो ताप बढ़ाने पे वाष्प दाब बढ़ता है। नेक्स्ट, कौन ऋणात्मक विचलन दिखाता है? तो देखो बेंजीन टोलुइन तो आइडियल है, और यहाँ पे जल और हाइड्रोक्लोरिक एसिड मैंने आपको बताया था कि नॉन आइडियल है, जल और हाइड्रोक्लोरिक एसिड नॉन आइडियल है। तो नॉन आइडियल में ए सॉरी ऋणात्मक नॉन आइडियल तो है ही, ऋणात्मक भी है। और कौन कौन है? देखो और में मैंने आपको बताया था कि क्लोरोफॉर्म प्लस एसीटोन, ठीक। उसके बाद chloroform C H C L three, यहाँ पे क्लोरोफॉर्म का फॉर्मूला मैंने गलत लिखा है तो ये C H C H three होगा, C H C L three. दूसरा है chloroform plus benzene C six H six. उसके बाद जल और हाइड्रोक्लोरिक एसिड ऊपर में दिया हुआ है। उसके बाद आप याद रख सकते हो जल plus nitric acid H N O three. उसके बाद क्लोरोफॉर्म प्लस ईथर, ईथर। उसके बाद एसीटोन प्लस एनिलीन भी होता है, एनिलीन। बेंजीन में जब आप एन एच टू जोड़ देते हो किसी पोजीशन पे तो उसको एनिलीन बोलते हैं, एसीटोन और एनिलीन। तो ये सारे जो हैं आपके निगेटिव डेविएशन के एग्जाम्पल हैं। तो ये किसके एग्जाम्पल है? ऋणात्मक विचलन के एग्जाम्पल है, याद रखना। नेक्स्ट, यदि दो द्रवों का विलय मिलाने पर ऊष्माशोषी, इंडोथर्मिक है, ऊष्माशोषी, तो ऊष्माशोषी है तो कैसा दिखाएगा? धनात्मक विचलन दिखाएगा, मतलब टेम्परेचर बढ़ रहा है तो पॉजिटिव डेविएशन होगा। ऊष्माशोषी दो द्रव को मिला रहे हैं तो कैसी प्रक्रिया है? ऊष्माशोषी है, इंडोथर्मिक, तो कैसा विचलन प्रदर्शित करेगा? धनात्मक विचलन। अगर ऊष्मा छेपी रहता तो ऋणात्मक विचलन। किस नियम के अनुसार किसी निश्चित ताप पर किसी तनु विलयन का परासरण दाब अणुओं की संख्या के समानुपाती होता है? यानी जो परासरण दाब है वो सांद्रता के समानुपाती होगा, तभी हम बोलेंगे कि सांद्रता जो होता है वो ए, सांद्रता के बारे में कुछ न दिया रहे तो मोलारता, तो मोलारता हो गया एन ए बाई भी। तो यहाँ से आ गया हमारा कि पाई जो है समानुपाती है विलय के मोलों की संख्या के। तो ये कौन सा नियम है? ये है वान हॉफ बॉयल का नियम, वान हॉफ बॉयल का नियम, ठीक है, वान हॉफ बॉयल का नियम। सॉरी सॉरी यहाँ पे वान हॉफ एवोगाड्रो का नियम है, क्योंकि नहीं नहीं ठीक है ठीक है, वान हॉफ बॉयल का नियम। तो पाई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल थी C, pi directly proportional to C, सांद्रता के समानुपाती है, तो यहाँ से आएगा सांद्रता बराबर एन ए बाई भी, तो pi directly proportional N A, यानी निश्चित ताप पे टेम्परेचर कांस्टेंट है तो प्रेशर जो है सांद्रता के समानुपाती हो रहा है, वान हॉफ बॉयल का नियम है।
दो सौ तिहत्तर केल्विन पर 0.1 मोल प्रति लीटर सांद्रता वाले विलयन का परासरण दाब होगा। आपको मालूम है परासरण दाब एक अनुसंख्यक गुण है। अनुसंख्यक गुण क्या होता है? जो विलय के कणों की संख्या पर निर्भर करता है। तो पाई इक्वल टू होता है परासरण दाब बराबर pi equal to C R T, जहां सी क्या है? सांद्रता है, ठीक है, सी सांद्रता है, आर गैस कांस्टेंट है और टी टेम्परेचर। तो सांद्रता यहाँ पे देखो 0.1 मोल प्रति लीटर दे दिया है सांद्रता, तो यहाँ पे लिखेंगे 0.1 इंटू आर गैस कांस्टेंट कितना लेना है, 0.0821, एक गैस कांस्टेंट आर का वैल्यू होता है लीटर एटीएम में, और टेम्परेचर दिया है बच्चों कितना, 273 केल्विन। जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये टोटल आ जाएगा 22.4, कितना आ जाएगा, 22.4 आ जाएगा। तो आपका आंसर हो गया ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 0.001 मोलल यूरिया विलयन का क्वथनांक कितना है? ठीक है, विलयन का क्वथनांक कितना है, तो जल का मोलल उन्नयन स्थिरांक। तो देखो विलयन का क्वथनांक जिसको हम लोग बोलते हैं टीबी, ठीक है, तो विलयन का क्वथनांक है आपके पास 100.18 डिग्री, ठीक है। और जो विलायक होता है, चूंकि जलीय विलयन मान के चलेंगे यहाँ पे है ही जल, जल है, तो जलीय विलयन का क्वथन, जल का क्वथनांक कितना होता है, 100 डिग्री होता है, 100 डिग्री, ठीक। तो विलयन का क्वथनांक 100.18 है और जल का क्वथनांक 100 है, तो आखिर क्वथनांक में उन्नयन कितना हुआ, वृद्धि, डेल्टा टीबी, डेल्टा टीबी बराबर होता है टीबी माइनस टीबी नोट। तो टीबी माइनस टीबी नोट करोगे तो एक हजार, ए, sorry, hundred point one eight minus hundred करना होगा, तो आएगा पॉइंट वन एट, ये आ गया डेल्टा टीबी। क्योंकि जब हम किसी, हम जानते हैं कि जब किसी शुद्ध विलायक में अवाष्पशील विलय मिलाया जाता है जिसका वाष्प नहीं बनता है, तो यूरिया ठोस है, अवाष्पशील होगा। अवाष्पशील विलय मिलाया जाता है तो विलयन का क्वथनांक शुद्ध विलायक के क्वथनांक से अधिक होता है, जो आप देख रहे हो है point one point eight, point one eight. तो कितना क्वथनांक अधिक है, delta TB, TB minus TB naught, तो पॉइंट वन एट। अब हम लोग टीबी का फॉर्मूला जानते हैं, डेल्टा टीबी का, कि होता है के बी इंटू एम, जहां के बी हमसे पूछ रहा है कि मूलल उन्नयन स्थिरांक बताइए। डेल्टा टीबी हमें पता है बच्चों की पॉइंट वन एट आया है, बराबर के बी इंटू मोललता चाहिए ना, तो यहाँ पे दिया है zero point zero zero one, तो विलयन का मोललता दिया है zero point zero zero one, तो के बी बराबर पॉइंट वन एट बटा zero point zero zero one, तो ये करोगे तो कितना आ जाएगा, तो ये एक हज़ार ऊपर जाएगा तो आपका टोटल आ जाएगा सोल्व करके एक सौ अस्सी, तो ये आंसर हो गया सी। याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है एग्जाम में। एक ग्राम अवाष्पशील पदार्थ को दस ग्राम जल में घोलने पर विलयन का क्वथनांक इतना पाया गया, ठीक है, विलयन का क्वथनांक इतना, तो इसका अणुभार क्या होगा। देखो एक ग्राम, एक ग्राम अवाष्पशील पदार्थ है और दस ग्राम जल में घोला गया, तो ये हो गया विलायक, दस ग्राम विलायक और एक ग्राम विलय, जिसका क्वथनांक तीन सौ तिहत्तर पॉइंट पाँच दो, तो इसका अणुभार क्या होगा। आपको पता है कि शुद्ध जल का, शुद्ध जल का अगर हम क्वथनांक देखें तो 100 डिग्री सेल्सियस यानी तीन सौ तिहत्तर केल्विन, लेकिन यहाँ जो विलयन है, विलयन का क्वथनांक कितना है, तीन सौ तिहत्तर पॉइंट पाँच दो है। तो अब आप बताओ कि डेल्टा टीबी कितना होगा। तो डेल्टा टीबी मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में बताया टीबी माइनस टीबी नोट, तो घटाओगे तो कितना आएगा, पॉइंट फाइव टू आएगा, आएगा कि नहीं। अब हम जानते हैं कि डेल्टा टीबी इक्वल टू होता है के बी इंटू एम, तो डेल्टा टीबी तो हमें मालूम है बच्चों की पॉइंट फाइव टू होता है, और जल के लिए के बी का मान आपको मालूम है पॉइंट फाइव टू होता है। जल के लिए के बी का मान point five two kelvin K G पर मोल होता है जीरो पॉइंट फाइव टू गुने मोललता, तो मोललता बराबर होगा विलय का मोल, तो विलय का मोल कैसे निकलेगा बताओ। विलय का मोल होगा भार बटा अनुभार, तो विलय का भार दिया है एक ग्राम और विलय का अनुभार हमें नहीं मालूम है, वही फाइंड करना है। गुने विलय का मोल हो गया बटा विलायक का द्रव्यमान, तो विलायक का द्रव्यमान कितना है बताओ, दस ग्राम है, दस ग्राम, और ग्राम में लिए हो तो ऊपर एक हज़ार से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। अब देखो सोल्व करते हैं, ये point five two point five two तो खत्म हो गया, तो बच गया वन गुने एक हज़ार बटा दस, तो एम ए को बराबर के उस साइड ले जाओ, तो एम ए इधर आएगा, बच गया आपके पास केवल ये देखो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो कितना बचेगा, सिर्फ हंड्रेड बच जाएगा, तो विलय का अनुभार आ गया हंड्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहाड़ों पर जल का क्वथनांक कम हो जाता है, क्यों? सिंपल सी बात है, ऊपर जाने पे वायुमंडलीय दाब घटता है। निम्न में कौन अनुसंख्यक गुण है? तो देखो परासरण दाब एक अनुसंख्यक गुण है, फिर अपने पास टोटल अनुसंख्यक गुण कितने हैं, चार, तो इसमें पहला क्या है, वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन, ये पहला है अवनमन। दूसरा है क्वथनांक में उन्नयन यानी वृद्धि। तीसरा है हिमांक में अवनमन। और चौथा आपका क्या है? परासरण दाब। तो ये चार हो गया। नेक्स्ट, स्थिर ताप पर विलयन का परासरण दाब उसकी, स्थिर ताप पर विलयन का परासरण दाब उसकी, तो हमने क्या बताया था कि pi equal to C R T होता है। टेम्परेचर कांस्टेंट हो गया, आर कांस्टेंट है, तो पाई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसका हुआ? सी का। तो सी क्या है? सांद्रता है, तो सांद्रता के समानुपाती होगा। दो प्रतिशत यूरिया विलयन एक अन्य कार्बनिक यौगिक एक्स के छह प्रतिशत विलयन के साथ समपरासरी है। समपरासरी का मतलब जानते हो? समपरासरी का मतलब समान परासरण दाब, समान समान परासरण दाब। तो सी आर टी बराबर होगा सी आर टी। अब चूंकि टेम्परेचर तो दोनों के लिए सेम रहेगा, आर का वैल्यू सेम रहेगा, तो हम यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं सी वन आर टी बराबर C two R T. R से आर खलास हो गया चूंकि आर का वैल्यू कांस्टेंट होता है। टेम्परेचर हम यहाँ पे दिया नहीं है तो दोनों का सेम लेंगे, ठीक। तो बच गया सी वन बराबर सी वन बराबर सी टू। तो सी वन देखो मोलारता है, सांद्रता, तो मोलारता बराबर विलय का भार जो कि यहाँ दो प्रतिशत है, विलय का भार बटा विलय का मोल बटा विलयन का आयतन चाहिए, तो विलय का भार तो दो प्रतिशत है तो दो ग्राम, ठीक है। अब यूरिया है तो यूरिया का अनुभार कितना होता है? यूरिया का अनुभार होता है साठ, ठीक। अब बटा विलयन का आयतन चलो मान लेते हैं एक लीटर ले लेते हैं, कुछ भी ले सकते हो। यहाँ पे सी टू जो कि छः है बटा इसका अनुभार हमें मालूम नहीं है और गुने इसका भी एक लीटर ले लो, ठीक है। तो ये कितना हो गया, दो से तीस बार में कट जाएगा ना, दो से तीस बार में सिक्सटी खत्म, तो एम इक्वल टू आ गया तीस गुने छः इक्वल टू एक सौ अस्सी। तो ये आपका ए वाला आंसर हो गया एक सौ अस्सी। देखो समपरासरी था तो उनका परासरण दाब बराबर होगा, तो C one R T equal to C two R T, क्योंकि आर और टी तो कांस्टेंट रहेगा यहाँ पे, सी वन बराबर सी टू होगा, सांद्रता बराबर होगा। तो सांद्र हम जानते हैं कि समपरासरी विलयन का समान ताप पे सांद्रता बराबर होता है, तो सांद्रता बराबर विलय का मोल बटा विलय का विलयन का आयतन। तो विलय का मोल भार दो प्रतिशत है तो हमने दो मान लिया, और विलय यूरिया है तो साठ हो गया इसका अनुभार। यहाँ पे विलय छः प्रतिशत तो छः मान लिया, अनुभार नहीं मालूम तो एम मान लिया, सोल्व करने के बाद एक सौ अस्सी आया। रक्त के संदर्भ में वह विलयन जिसमें रक्त कोशिकाएं समान अवस्था में रहती है, यानी उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता, तो आइसोटोनिक विलयन होता है, ठीक है, समपरासरी। आइसोटोनिक माने समपरासरी, समपरासरी। सुक्रोज जिसका अनुभार 342 है, ये 6.48 नहीं बल्कि यहाँ पे 6.84 है, 6.84 ग्राम को 100 ग्राम जल में घोलने पर प्राप्त विलयन का हिमांक क्या होगा? तो हिमांक पूछ रहा है, देखो के एफ का मान दिया है, तो हम जानते हैं कि डेल्टा टी एफ बराबर होता है के एफ इंटू एम, हिमांक का नमन से क्वेश्चन है, तो delta T F equal to K F का वैल्यू कितना दिया है बताओ, one point eight six into मोललता, मोललता फिर विलय के मोलों की संख्या, विलय के मोलों की संख्या बटा विलयन का आयतन, सॉरी विलायक का द्रव्यमान, आयतन नहीं विलायक का द्रव्यमान, यहाँ पे विलायक का द्रव्यमान, और अगर ग्राम में हो तो फिर ऊपर क्या करना पड़ेगा, एक हज़ार से गुना। तो अब देखो delta T F equal to one point eight six, तो विलय का मोल भार बटा अनुभार, तो विलय का भार कितना है सिक्स पॉइंट एट फोर, विलय का अनुभार कितना है तीन सौ बयालीस, विलायक का भार कितना है सौ ग्राम, ऊपर कितना से गुना करना है एक हज़ार से। तो अब देखो तो कितना आया एक दो एक दो, जीरो खत्म, ई कट जाएगा आपका कितना बार में, तीन सौ बयालीस से ये कट जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टू बार में, ई खलास हो गया। तो वन पॉइंट एट सिक्स गुने जीरो पॉइंट जीरो टू आ गया आपके पास छः दूनी बारह की दो, आठ दूनी सोलह, सत्रह की सात और ये तीन, तो दो और दो चार अंक के बाद दशमलव हो गया ना, नहीं ये एक ही था तो यहाँ पे, और ये ऊपर में यहाँ दस भी तो है, तो दस से मल्टीप्लाई करोगे तो ये पूरा के पूरा गुने दस भी आएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा zero point seven three two, zero point seven three seven two, zero point three seven two, ठीक है। तो ये तो आ गया क्वथनांक में, ए, सॉरी हिमांक में अवनमन। हमको हिमांक चाहिए, तो हिमांक देखो इतना कमी हो रहा है, ठीक है, इतना कमी हो जा रहा है zero point seven A three seven two, तो आपका हिमांक कितना होगा, तो ये माइनस में चला जाएगा। जीरो होता है ना, जीरो, जल का हिमांक कितना होता है जीरो, जीरो में इतना घटाओगे तो कितना आ जाएगा, minus zero point three seven two हो जाएगा। अवनमन माने कमी होता है, यानी इतना घटाना पड़ेगा। नेक्स्ट, 300 केल्विन पर दो द्रव ए तथा बी आदर्श विलयन बनाते हैं। इस विलयन का वाष्प दाब 90 टोर है, 90 टोर। तो इसी ताप पर यदि शुद्ध द्रव ए का वाष्प दाब इतना हो, शुद्ध द्रव बी का वाष्प दाब इतना हो, तो बी का मोल अंश कितना होगा? आपको पता है फार्मूला, राउल्ट बाबा का नियम, पी टोटल इक्वल टू मैंने आपको बताया था P naught A into X A यानी विलय का मोल अंश प्लस विलायक का मोल अंश, तो ये हो जाएगा P naught B into X B, ठीक है। तो पी टोटल यहाँ पे देखो दिया है कि विलयन का, विलयन का वाष्प दाब कितना है, 90 है, तो विलयन का वाष्प दाब तो लिख दिया हमने 90। अब देखो शुद्ध द्रव ए का वाष्प दाब, तो यहाँ पे पी नोट ए जो है शुद्ध द्रव ए का वाष्प दाब है जो कि 70 है। फिर देखो पूछ रहा है बी का मोल भिन्न चाहिए, तो यहाँ ए का मोल भिन्न क्या करेगा बताओ, तो इसको चेंज करना पड़ेगा बी के रूप में, तो एक्स ए इक्वल टू लिख सकते हैं वन माइनस एक्स बी, क्योंकि विलय और विलायक दोनों के मोल भिन्न का जोड़ वन होता है। पी नोट बी देखो कितना दिया है, बी का वाष्प दाब शुद्ध अवस्था में एक सौ छत्तीस पॉइंट छः इंटू इसका मोल भिन्न तो हमें चाहिए एक्स बी चाहिए, ठीक है। तो अब देखो नब्बे इक्वल टू सत्तर माइनस सत्तर एक्स बी प्लस एक सौ छत्तीस पॉइंट छः एक्स बी, सत्तर को इधर लाओ तो नब्बे में से सत्तर गया तो बीस इक्वल टू, इसको घटाएंगे एक सौ छत्तीस में से सत्तर, यह आएगा छियासठ पॉइंट छः एक्स बी। तो एक्स बी इक्वल टू आ गया आपका बीस बाई छियासठ छः, भाग दोगे आएगा जीरो पॉइंट थ्री। ठीक है, तो बच्चों ये था हमारा आज का सेशन। सेशन आपको कैसा लगा ज़रूर बताना। सॉल्यूशन चैप्टर एक बहुत ही टफ के चैप्टर माना जाता है क्योंकि इसमें बहुत सारा फार्मूला है, बहुत सारा कॉन्सेप्ट है जो आपको याद रखना होता है। तो एक वीडियो और लाएंगे और उसमें हम कोशिश करेंगे कि जो बचा हुआ टॉपिक है उसको कवर किया जाए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगा तो आप इसे लाइक ज़रूर करना, शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ। और अगर इसका पीडीएफ आपको चाहिए, जो मैंने पढ़ाया इसका अगर पीडीएफ चाहिए क्वेश्चन का, तो मेरा टेलीग्राम चैनल है, जो टेलीग्राम चैनल जो यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है, आप ये सर्च करना D.K. Chandan Educatree टेलीग्राम के सर्च बार में तो आ जाएगा और वहाँ पे ज्वाइन करके आप पीडीएफ ले सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.